मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादाओ आज वो मौका मुएना भी कर सकते हैं मौके पर जाकर देख सकते हैं पिड़तों से मुलाकात करेंगे उनके दौरे की पूरी तैयारियां यहाँ पर कर ली गई है अलर्ट पर पूरा हर्दा जिला प्रशाशन है स्थावगी शैलेंद्र चौहान इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए है शैलेंद्र मुख्यमंत्री हर्दा पहुच चुके हैं आगे का क्या कुछ उनका कारिक्रम अगे की तरफ जो पूरा दूसरी फेक्रम पूरे चेतर में हवाई इस तल का दोरा निरिक्षिड करने के बाद अब उनका हेली अपर यह बता जा रहा है कि यहां पर कुछ देर उतरेंगे और उसके बाद यहां पर नीचे जो खटना इस तल है उसको देखेंगे कुछ अपसरों से बात करेंगे गट और जानेंगे और उसके बाद हो वहाँ जिला अस्पताल जाएंगे जहां पर बड़ी चंख्या में मरीज बरती हैं उन मरीजों से बात करेंगे गायलों का हालचाल जानने के बाद ये संबावना है कि वो मरीजों से मिलने के बाद उनका हालचाल लेने के बाद वर्स्तु इस तिडिका पता करने के बाद फिर गटना इस तल पर एक बार आएंगे और फिर यहां पर अपसरों से पूरी रिपोर्ट लेंगे कि क्या लापरवाही रही और अगर कोई गटना म में लापरवाही है या किसी तरह का बड़ी दोसी पाया जाता है तो उसके खिलाब फिर क्या कारवाही करना उस संबन में बात करें हो बिलकुल बहुत बहुत शुक्री आपका इस तमाम जानकारी के लिए और यह तस्वीरें आप देख पाना है मुख्यमंत्री पहुंचे और सबसे पहले उन्होंने हवाई सर्वे किया उस जगह का जहां पर लगातार कल धमाके हुए हैं पटा का फैक्ट्री में इसके बाद ये भी हो सकता है कि पीड़ों से मुलाकात के बाद फिर से मौके पर पहुंच सकते हैं महापर जिस तरह से रहत और बचावकारी चल रह है और अब वह अस्पिडाल पहुंचकर सबसे पहले पीड़ों से मुलाकात करेंगे उनका हाल चाल जानेंगे मामले के बारे में उन्हों से जानकारी लेंगे ये भी हो सकता है कि बड़ी बैठ ठक वो ले मुख्यमंत्री डॉक्टर मुहनी अदव पहुंच चुके हैं हर्दा की तस्वीरे भी आप देख रहे हैं हर्दा पहुंचने के बाद सबसे पहले उन्होंने उस इलाके का हवाई सर्वे किया जहां का लगातार धमाके हुए पठाका फैक्टरी में विस्पोट हुए हेलिकॉप्टर से ही उन्होंने निरिक्षन किया है और इसके बाद अब पीड़तों से मुलाकात करेंगे माना यह जा रहा है कि वे एक बार और